हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं पूनम, स्वागत करती हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Point में एक नए वीडियो के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NVS Result 2022 के बारे में। तो फ्रेंड्स, जितने भी लोगों ने नवोदय विद्यालय समिति की 1925 पदों का फ्रेंड्स एग्ज़ाम दिया हुआ है, वे सभी लोग काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं कि उनका रिजल्ट जो है आखिर कब तक आएगा और कब वे सभी लोग अपने रिजल्ट को कब से डाउनलोड करेंगे और फ्रेंड्स उन सभी की जो है रिज़ल्ट आने के बाद किस दिन के बाद से फ्रेंड्स उन सभी की ज्वाइनिंग स्टार्ट हो जाएगी और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो फ्रेंड्स यह वीडियो इसी टॉपिक पे होने वाली है। तो फ्रेंड्स इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि जितने भी लोगों ने एनवीएस की 1925 पदों की वैकेंसी का एग्ज़ाम दिया हुआ है उन सभी का रिजल्ट जो है आखिर कब तक आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आज 28 मई की डेट में फ्रेंड्स आप सभी के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी सामने निकल के आ चुकी है कि आप सभी के एनवीएस के रिजल्ट की एक्सपेक्टेड डेट जो बताई जा रही है वो मई के लास्ट वीक तक, यानी कि फ्रेंड्स अब आपका जो है फ्रेंड्स इंतज़ार खत्म होने वाला है और आप सभी लोगों का रिजल्ट जो है वो जल्द से जल्द जारी कर दिया जाएगा। यानी कि आप सभी का रिजल्ट जो है वो 30 मई तक आने की पूरी की पूरी संभावना बताई जा रही है कि आप सभी का रिजल्ट जो है 30 मई तक आ जाएगा, वो भी आपके आईसीआर की, वो भी आपके एनवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि आप सभी लोग जो है अपने एनवीएस के रिजल्ट को जो है कैसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स इसके लिए सबसे पहले आप सभी को एनवीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। वहाँ जब भी फ्रेंड्स आप सभी का जो है रिजल्ट आना होगा तो उसके लिंक को जो है वहाँ पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। फिर फ्रेंड्स आप लोग उस लिंक पर क्लिक करके अपना रोल नंबर और भी जो चीज़ें होती हैं, यानी कि जैसे डेट ऑफ बर्थ, ये सब डाल करके आप सभी लोग अपने रिजल्ट को जो है डाउनलोड कर पाएंगे और अपने नाम को भी चेक कर पाएंगे कि फाइनली जो है आप लोग का सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स अब बात करते हैं कि यदि आप लोग का रिजल्ट जो है 30 मई तक आ जाता है एनवीएस का, तो आप लोग की ज्वाइनिंग जो है कब से कराई जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे यदि आप सभी लोगों का जो है 30 मई तक यानी मई के लास्ट वीक तक आप सभी का यदि जो है या 2 या 3 दिन में आप सभी का जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा, तो उसके 10 से 15 दिन के बाद ही फ्रेंड्स आप सभी की जो है ज्वाइनिंग, ज्वाइनिंग करानी जो है स्टार्ट करा दी जाएगी। यानी कि फ्रेंड्स आप सभी लोग जानते होंगे कि आप सभी के एग्ज़ाम को कंडक्ट कराया, यानी कि आप सभी का जो एग्ज़ाम हुआ था वो 8 मार्च से लेकर के 13 मार्च के बीच में चला था। यानी कि फ्रेंड्स आप सभी का एग्ज़ाम जो है काफ़ी टाइम हो गया लिए हुए और आप सभी की जो है आंसर की भी प्रोवाइड कर दी गई है।
कि आप सभी लोग का जो है रिजल्ट आने में इतना टाइम लग रहा है। तो फ्रेंड्स, अब एनवीएस जो है आप सभी के ज्वाइनिंग में जो है टाइम नहीं लेने वाला है और आप सभी की जो है ज्वाइनिंग जल्द से जल्द करा दी जाएगी। तो फ्रेंड्स, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.